आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप VLOOKUP और HLOOKUP formula का बेसिक यूज कैसे कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के बाद कहाँ पे आपको VLOOKUP formula का यूज करना है और कहाँ पे आपको HLOOKUP formula का यूज करना है, आपको कंप्लीट समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम सीखते हैं क्या VLOOKUP formula के बारे में, ठीक है। अब सबसे पहले आप डाटा समझ लो, मेरे पास यहाँ पे टाइप है क्या आईडी, ठीक है। उसके बाद उस आईडी का नाम, ईमेल, डिपार्टमेंट, ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि किसी का यहाँ पे मैं आईडी सर्च करूं, उसका यहाँ पे क्या आ जाए, डिपार्टमेंट आ जाए। तो हम कर क्या रहे हैं, डाटा को सर्च करने का काम कर रहे हैं ना। किसी का आईडी सर्च करूं, यहाँ पे क्या आ जाए, डिपार्टमेंट। तो कहीं पर भी अगर आपको सर्च करने का काम करना पड़े तो वहां पे आप या तो VLOOKUP का यूज करोगे या तो आप HLOOKUP का यूज करोगे, ठीक है। अब आपको इस डेटा में VLOOKUP लगाना है कि HLOOKUP लगाना है, सबसे पहले आपको ये समझना है। देखो हम किसके अकॉर्डिंग सर्च कर रहे हैं, मैं चाहता हूं कि आईडी सर्च करूं, क्या आ जाए, डिपार्टमेंट आ जाए। तो हम आईडी के हिसाब से सर्च कर रहे हैं ना, तो आईडी आपका वर्टिकल में आ रहा है कि हॉरिजॉन्टल में आ रहा है? आईडी हमारा वर्टिकल में आ रहा है, इसलिए हम इस table में क्या करेंगे, VLOOKUP formula का यूज करेंगे। कैसे, आपको जहां पे रिजल्ट चाहिए वहां पे कर्सर रखना, आप लगाना इक्वल टू VLOOKUP, फिर मैंने लिखा है क्या, सेलेक्ट सेल। आपको एक ब्लैंक सेल सेलेक्ट करना है जहां पे आप सर्च करोगे। किसी का आईडी आप यहां पे सर्च करोगे ना तो एक ब्लैंक सेल आप सेलेक्ट कर लो, कॉमा लगाओ आप। उसके बाद क्या बोल रहा है, table, ठीक है। पूरा table आपको क्या करना है, सेलेक्ट, ठीक है। मैं पूरे table को क्या कर लेता हूं यहां से सेलेक्ट, कॉमा लगाया मैंने। अब क्या बोल रहा है, कॉलम नंबर, आप क्या निकालना चाहते हो, डिपार्टमेंट कितने नंबर कॉलम में आ रहा है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, फाइव कॉमा जीरो। अब यहाँ पे आपका दो चीज होता है, एक होता है जीरो, एक होता है वन। जीरो होता है एग्जैक्ट मैच के लिए, अभी हम आगे जस्ट इसके बारे में सीखेंगे, ठीक है, कुछ देर बाद। जीरो और वन का क्या मतलब है, ठीक है। अभी तो आप जीरो टाइप कर दो, ठीक है, जो यहाँ पे सर्च करेंगे वही फाइंड करना चाहिए, ठीक है। ब्रैकेट क्लोज एंटर। अब यहाँ पे आप किसी का भी आईडी सर्च करके देखो, मान लो आप देखना चाहते हो ए जीरो वन फोर फाइव, मैंने कर दिया एंटर। देखो इस आईडी का डिपार्टमेंट क्या है, सपोर्ट है, ठीक है। और किसी का आईडी सर्च करके आप देख लो, यहाँ पे मान लो आप देखना चाहते हो ए जीरो वन फोर सेवन, ठीक है, देखो आ रहा है। अब समझने के लिए हम यहाँ पे टाइप क्या कर रहे हैं, आईडी टाइप कर रहे हैं, और यहाँ पे हमारा रिजल्ट क्या आ रहा है, डिपार्टमेंट आ रहा है ना। तो ये समझने के लिए आप लिख सकते हो, कोई जरूरी इसका नहीं है, ठीक है। अब ये क्या था, हमारा एक नॉर्मल VLOOKUP था, ठीक है, लेकिन ये तो छोटा table है, इसमें हम VLOOKUP formula लगाने की क्या जरूरत है। किसी ने बोल दिया इस आईडी का डिपार्टमेंट क्या है, ये तो हम देख के भी बता सकते हैं कि इस आईडी का डिपार्टमेंट ये है, छोटा डेटा है। लेकिन VLOOKUP formula का बड़े डेटा में यूज किया जाता है, ठीक है। अगर आपके पास बहुत बड़ा डेटा है, ठीक है, वहां पे आप VLOOKUP formula का कैसे यूज कर सकते हो, ठीक है। देखो।
मैं फिर से आपको VLOOKUP लगा के दिखाता हूँ इस डेटा में। मैं चाहता हूँ कि किसी का यहाँ पे आईडी सर्च करूँ, उसका क्या आ जाए, यहाँ पे डिपार्टमेंट आ जाए। तो लिखो आप यहाँ पे इक्वल टू VLOOKUP, ठीक है। फिर क्या करेंगे, एक ब्लैंक सेल सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे। उसके बाद अब देखो table आपका बहुत बड़ा है, तो कब तक आप ऐसे ड्रैग करके सेलेक्ट करोगे, है ना। मान लो हजार लोग का table है, कब तक आप ऐसे ड्रैग करके सेलेक्ट करोगे, है ना। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। table को आप सेलेक्ट करना कहाँ से स्टार्ट करोगे, यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पहले वाले सेल पे आप ऐसे कर्सर रख दो। उसके बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो, ठीक है। अब नीचे आना है ना, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, देखो पूरा table आपका सेलेक्ट हो गया, ठीक है। अब आपको वहीं पे जाना है एक्टिव सेल में जहां पे आपने फॉर्मूला लगाना स्टार्ट किया था, तो कंट्रोल बैक स्पेस, ठीक है। आप वहीं पे दोबारा आ जाओगे जहां से आपने फॉर्मूला लगाना स्टार्ट किया था, ठीक है। मैंने लगाया कॉमा। अब क्या बोल रहा है, कॉलम नंबर पांच नंबर में आ रहा है डिपार्टमेंट, कुछ भी निकाल सकते हो, ठीक है, कोई जरूरी नहीं है। आप ईमेल निकाल सकते हो या आप उसका नेम निकाल सकते हो, ठीक है। मान लो इस बार मैं ईमेल निकाल लेता हूँ। ईमेल कितने नंबर में आ रहा है, चार नंबर में, चार टाइप कर देता हूँ, comma zero, bracket close, enter. अब यहाँ पे आप किसी का भी आईडी सर्च करके देखो, मान लो A zero one four eight, ठीक है, देखो आ रहा है ना A zero one four eight का, ठीक है। इस टाइप से आप VLOOKUP formula का यूज कर सकते हो, ठीक है। ये तो था हमारा VLOOKUP, ठीक है। अब हम समझते हैं HLOOKUP formula के बारे में। दोनों फॉर्मूला आपका VLOOKUP हो या HLOOKUP हो, काम सेम करता है, डाटा को सर्च करने का ही काम करता है, ठीक है। यहां पर भी हम किसी का आईडी सर्च करेंगे, उसका डिपार्टमेंट आना चाहिए या ईमेल आना चाहिए, जो भी निकालना चाहते हो आप। VLOOKUP और HLOOKUP दोनों फॉर्मूला सेम काम करते हैं, लेकिन इस डेटा में किसी का मैं आईडी सर्च करूं, उसका क्या आ जाए, डिपार्टमेंट आ जाए, तो जिसके अकॉर्डिंग सर्च कर रहे हैं कहां पे आ रहा है, वर्टिकल में, तो इस डेटा में आप VLOOKUP formula का यूज करोगे, ठीक है। देखो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, इसको, इस डेटा को क्या करना है आपको, हॉरिजॉन्टल डेटा में कन्वर्ट करना है। कैसे, मैं करता हूं कंट्रोल सी, कॉपी किया मैंने। कॉपी करने के बाद जहां पे इसको हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करना चाहते हो वहां पे क्लिक करना, पेस्ट स्पेशल में जाना है, कहां पे, पेस्ट स्पेशल में, ठीक है, यहां पे जाना पेस्ट स्पेशल में, ठीक है। और यहां पे देखो आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रांसपोज, क्या मिलेगा, ट्रांसपोज। ट्रांसपोज मतलब क्या होता है, वर्टिकल डाटा को हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करना, हॉरिजॉन्टल डाटा को वर्टिकल में कन्वर्ट करना, ठीक है। मैंने कर दिया ओके। अब देखो आईडी हमारा कहाँ चला गया, हॉरिजॉन्टल। तो इस डेटा में किसी ने बोल दिया भाई मुझे ये बताओ कि आईडी के हिसाब से उसका डिपार्टमेंट बताओ आप, ठीक है। तो यहाँ पे आप किस फॉर्मूला का यूज करोगे, HLOOKUP का, क्योंकि जिसके हिसाब से सर्च कर रहे हैं कहाँ पे आ रहा है, हॉरिजॉन्टल में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लगाएंगे क्या, इक्वल टू HLOOKUP, ठीक है। फिर एक ब्लैंक सेल सेलेक्ट करेंगे जहां पे हम सर्च करेंगे, ठीक है, कॉमा लगाएंगे, फिर पूरे table को सेलेक्ट करेंगे, कैसे, कंट्रोल ठीक है, शिफ्ट राइट एरो, फिर कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, पूरा table आपका सेलेक्ट हो गया, कॉमा लगाओगे आप, ठीक है। फिर रो नंबर बोल रहा है, रो नंबर डिपार्टमेंट कितने नंबर रो में आ रहा है, पाँच, पाँच comma zero, bracket close enter, ठीक है। अब यहाँ पे किसी का भी आप आईडी सर्च करके देखो, ठीक है, वहाँ पर भी हम आईडी के हिसाब से डिपार्टमेंट निकाल रहे थे, यहाँ पर भी हम आईडी के हिसाब से डिपार्टमेंट निकाल रहे हैं, लेकिन डाटा चेंज है बस, एक है हॉरिजॉन्टल, एक था वर्टिकल, ठीक है। वैसे 90% जो यूज करते हैं हम VLOOKUP formula का ही यूज करते हैं, ठीक है। वैसे हम जो नॉर्मल डेटा एंट्री करेंगे ऐसे ही करेंगे ना, ऐसे बहुत कम हम डेटा एंट्री करते हैं, लेकिन अगर आपको इस टाइप से डेटा मिल जाए तो आप वहाँ पे किस फॉर्मूला का यूज करोगे, HLOOKUP formula का यूज करोगे, ठीक है। अब मैं आपको स्टार्टिंग में एक चीज बता रहा था क्या, कि यहाँ पे हमारा दो पैरामीटर होता है, एक होता है जीरो, एक होता है वन, ठीक है। अब कहाँ पे जीरो का यूज करना है, कहाँ पे वन का यूज करना है, ये आपको समझना है, ठीक है। देखो आप यहाँ पे, मैं इस डेटा में चलता हूँ, यहाँ पे अगर आप किसी का आईडी सर्च कर रहे हो, क्या आ रहा है, उसका डिपार्टमेंट आ रहा है, है ना। लेकिन कोई ऐसा आईडी आप यहाँ पे सर्च कर देते हो जो इस table में है ही नहीं, जैसे मान लो आपने यहाँ पे सर्च कर दिया ए जीरो वन सेवन एट, मैंने कर दिया एंटर, देखो एरर आ रहा है ना यहाँ पे, जो आपने यहाँ पे सर्च किया वो इस table में नहीं मिल रहा है। तब यहाँ पे क्या आ गया, एरर का मैसेज आ गया। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे किया था क्या, जीरो। जीरो मतलब क्या होता है, एग्जैक्ट मैच, जो हम सर्च करेंगे वही एग्जैक्ट इसमें मैच करेगा, है कि नहीं है, तभी जाके आपका रिजल्ट आएगा। लेकिन एक होता है वन, इसका क्या मतलब है, देखो यहाँ पे आप, मैं चाहता हूं कि किसी का अगर सैलरी, ठीक है, दस हजार से बीस हजार के बीच में है, ठीक है, तब तो उसका बोनस चार परसेंट मिलना चाहिए। किसी का सैलरी बीस से तीस के बीच में है तब पाँच परसेंट मिलना चाहिए, तीस से चालीस के बीच में छह परसेंट मिलना चाहिए, ठीक है। इसी प्रकार आगे हमारा, तो मैं चाहता हूं कि किसी का यहाँ पे इनकम सर्च करूं, उसका यहाँ पे क्या आ जाए, बोनस परसेंट आ जाए, ठीक है। तो क्या करोगे, VLOOKUP, ठीक है। तो यहाँ पे आप लगा दो इक्वल टू VLOOKUP, फिर एक ब्लैंक सेल, यहाँ पे मैं इनकम सर्च करूंगा, कॉमा लगाया मैंने, फिर table को मैंने सेलेक्ट किया, कॉमा लगाया मैंने, फिर कॉलम नंबर बोल रहा है बोनस निकालना है, कितने नंबर कॉलम में आ रहा है, दो, दो कॉमा जीरो। अभी के टाइम में जीरो टाइप कर रहा हूँ, देखो होगा क्या, मैंने किया एंटर। अब किसी का आप यहाँ पे इनकम सर्च करो, मान लो मैंने कर दिया तीस हजार, ठीक है, तीस हजार इस table में है कि नहीं है, देखो मिल गया, इसने छह परसेंट रिजल्ट दे दिया, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे आप टाइप कर देते हो पैंतीस हजार, तब तो यहाँ पे देखो एरर आ गया। लेकिन हमें चाहिए क्या था कि अगर पैंतीस हजार इस table में तो मिल नहीं रहा है ना पैंतीस हजार, लेकिन किसके किसके बीच में है ये, तीस और चालीस के बीच में है, तब भी हमें रिजल्ट कितना मिलना चाहिए था, इतना मिलना चाहिए था, है ना। तो यहाँ पे इस टाइप से एरर आ गया। तब यहाँ पे आप तब यहाँ पे आप जीरो की बजाय आप यूज करोगे वन का, मतलब Approximate match. देखो यहाँ पे दिखा भी रहा है, मतलब लगभग वो देखेगा कि किसके किसके बीच में है। मैंने कर दिया एंटर। अब यहाँ पे देखो, अगर आप यहाँ पे टाइप करोगे कितना, तेईस हजार मैंने टाइप कर दिया, तो तेईस हजार इस table में है कि नहीं है? तेईस हजार इस table में नहीं है, लेकिन तब भी ये सर्च करेगा किसके किसके बीच में आ रहा है। देखो इसके इसके बीच में आ रहा है ना, तब रिजल्ट आपका मिल जाएगा फाइव परसेंट। ठीक है, ये तो होता है जीरो और वन का मतलब। अब देखो आप, अब हम इसका एक रियल एग्जाम्पल में समझते हैं। यहाँ पे सेम डेटा है हमारा, मैं चाहता हूँ देखो ये नेम टाइप किया, ये सैलरी टाइप किया है, मुझे सबका यहाँ पे क्या करना है, बोनस परसेंट निकालना है। ठीक है, सैलरी कितना है, थर्टी वन थाउजेंड, किसके किसके बीच में है, इसके इसके बीच में है, बोनस मिल जाना चाहिए छह परसेंट। ये सैलरी किसके किसके बीच में है, इसके इसके बीच में है, तो कितना मिल जाना चाहिए, फाइव परसेंट। इस टाइप से लाना है आपको। क्या करोगे आप, यहाँ पे आप लगाओगे equal to V lookup select cell, है ना, किसके हिसाब से सर्च करोगे, इस सैलरी के हिसाब से हम सर्च करेंगे। ठीक है, इस सैलरी को मैंने सेलेक्ट कर लिया, कॉमा लगाया मैंने, फिर पूरे table को मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, फिर कॉमा लगाया मैंने, फिर कॉलम नंबर बोनस निकालना है दो कॉमा वन। ठीक है, एक चीज आप ध्यान रखना बस, अगर हम जिसके हिसाब से सर्च करते हैं वो हमारा फिक्स नहीं है, एग्जैक्ट नहीं है, ठीक है, कोई देखो हमारे इस table में नहीं मिल रहा है ना, तो वहां पे आप वन का यूज करोगे। ठीक है, अब यहाँ पे मैंने कर दिया एंटर, छह परसेंट आ रहा है ना, यहाँ पे देखो इसके इसके बीच में छह परसेंट। अब यहाँ पे देखना एक प्रॉब्लम है, सबका निकालना है ना, तो बार बार थोड़ी VLOOKUP लगाएंगे, इसको हम करेंगे ड्रैग। ठीक है, यहाँ से किया ड्रैग, देखो इस टाइप से एरर आ रहा है। एरर क्यों आ रहा है, किसी पर भी आप डबल क्लिक करके देखो, ये एरिया जो table वाला एरिया है ना, नीचे खिसकता चला जा रहा है, है ना। तो हम चाहते हैं नहीं, ये table इतना ही फिक्स रहना चाहिए था, ये नीचे नहीं खिसके। ठीक है, ये नीचे क्यों खिसक रहा है, क्योंकि हम ड्रैग कर रहे हैं ना। जब भी आप VLOOKUP formula को ड्रैग करोगे तो लॉक करके चलना है आपको। ये जो हमारा table है इसको कर दो लॉक, सेलेक्ट करके F4 press कर दो फंक्शन की का, ये हो गया हमारा लॉक। ठीक है, अब कर दो आप एंटर, अब ड्रैग करो आप, ठीक है, अब आपका एरर नहीं आएगा। ठीक है, इसी का आप चेक भी कर सकते हो, यहाँ पे आठ परसेंट क्यों आ रहा है, ये कितना है, फिफ्टी सेवन थाउजेंड है ना, इसके किसके बीच में है, इसके इसके बीच में, इसलिए यहाँ पे आठ परसेंट आ रहा है। इस टाइप से तो आप जीरो और वन का यूज कर सकते हो। ठीक है, एक एग्जाम्पल मेरे पास और है, इसका आप खुद एक बार प्रैक्टिस करके जरूर देख लेना। ठीक है, कि आप VLOOKUP formula की सहायता से ग्रेड कैसे निकाल सकते हो। ठीक है, यहाँ पे मैं पहले ग्रेड समझा देता हूँ आपको कैसे निकालना है आपको। ठीक है, यहाँ पहले मैं टाइप कर देता हूँ ग्रेड। देखो आप, मैं चाहता हूं कि किसी का अगर यहाँ पे परसेंट, ठीक है, ये मार्क्स नहीं है परसेंट है, ठीक है, यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ परसेंट, किसी का परसेंट अगर जीरो से थर्टी थ्री के बीच में है तो फेल आना चाहिए, थर्टी थ्री और फोर्टी फाइव के बीच में है तो सी आना चाहिए, फोर्टी फाइव और सिक्सटी के बीच में है तो बी आना चाहिए, सिक्सटी और एट्टी के बीच में है तो ए, एट्टी से ऊपर ए प्लस।
तो हम क्या करते हैं, if formula का यूज करते हैं या तो इफ्स फॉर्मूला का यूज करते हैं, है ना, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। तो इसमें आप परसेंट के हिसाब से सर्च करोगे ना, अब आप समझ लो इस डेटा में जिसके अकॉर्डिंग हम सर्च कर रहे हैं वो हमारा फिक्स नहीं है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख लेना इस एग्जाम्पल में कि जीरो का यूज करना है कि वन का यूज करना है, ठीक है। इसका प्रैक्टिस सेट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। इस एग्जाम्पल को आप खुद करके एक बार देख लेना, ठीक है। उम्मीद है आपको कंप्लीट VLOOKUP और HLOOKUP समझ में आ गया होगा कि कहाँ पे आपको VLOOKUP का यूज करना है और कहाँ पे HLOOKUP का यूज करना है, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।